Good morning guys, this is Brijesh Kumar HBS academy माध्यम से मेरे प्रिय दोस्तों, Banaras हिंदू vishwavidyalay टॉप यूनिवर्सिटी से अगर PhD करना चाहते हैं तो वहाँ से फॉर्म रिलीज हो चुके हैं। अभी आप आपको नोटिफिकेशन ले चलेंगे। तो मेरे प्रिय दोस्तों, तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस से भी स्टार्ट हो चुके हैं। अगर हमारी वीडियो पसंद आती है उसे लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करें। क्लियर फ्रेंड्स, क्योंकि हम समय समय पर आपको PhD रिलेटेड और अदर एजुकेशन संबंधित हम आपको इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, ये आपका नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। आप जाएंगे BHU online dot in पर, तो वहाँ से ये आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये आपका दे रखा है। क्लियर फ्रेंड्स, कि admissions rate exempted candidate in PhD programs for the January 2003 semesters the academic sessions 2022 and 23 in the various faculties के लिए क्या है अनाउंसमेंट किया गया है। आप इसमें आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ले, लेकिन इसमें एक ही बात है कि इसमें रेट एग्जेम्प्टेड होंगे, ओनली इसमें एग्जेम्प्टेड भर सकते हैं, जिसमें नेट या जे आर एफ या आप C I S R NET J R F हों या आप कोई सेलेक्ट या गेट कर चुके हों तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें एग्जेम्प्टेड जो लोग ही हैं केवल वही कर पाएंगे। इसके लिए आपके लिए अगर विदाउट नेट जे आर एफ हैं आप तो आप स्किप भी कर सकते हैं। क्लियर फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है उसे लाइक एंड शेयर करें। तो इस तरह से यहाँ पर ये सारा दे रखा है, आप लोग इसको बारीकी से वॉच कर सकते हैं कि payment of the application process क्या है, फ़ी इसकी जो है आपको कार्ड, कार्ड है नेट बैंकिंग द्वारा, इसमें क्या है आप फ़ी को कर सकते हैं। फ़ी बहुत कम हो रहती है इस यहाँ पर। क्लियर फ्रेंड्स, तो प्रिंट आउट आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। Clear, application form the application process the test fee, तो यहाँ पर क्या है university has created entrance the जो आपका टेस्ट पोर्टल्स है उस पर W W B H U online dot in पर जाएंगे और वहाँ पर क्या है इसको विज्ञप्ति को डाउनलोड करेंगे। क्लियर फ्रेंड्स, तो इस तरह से ये सारा दे रखा है। और यहाँ ऑनलाइन मोड ओनली कोर्स संबंधित जो फीस है, फ़ी दे रखी है, तो यहाँ दे रखा है all courses mentions in this the bulletin, जो एस सी एस टी और पी डब्ल्यू वाले हैं उनको चार सौ रुपये हैं और अदर के लिए आठ सौ रुपये की फ़ी है। तो ज़्यादा नहीं है, अदर यूनिवर्सिटी में तो काफ़ी फ़ी रहती है। क्लियर फ्रेंड्स, तो जिसका जो रीजंस है और आप rejections of the application form, तो इसमें आपको इस तरह से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इम्पोर्टेंट डेट दे रखी है यहाँ पर आप देख सकेंगे।
कि जो एलिजिबिलिटी और rate exempted online only online form को भरेंगे ट्वेंटी नवंबर दो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू से है, लेकिन ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट हो गया है। लेकिन एंट्रेंस टेस्ट पोर्टल इसमें कुछ नहीं है, टेस्ट नहीं होगा। और लेकिन last date of the submission online application की है वो फाइव दिसंबर है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। और डास जो आपके जो date of the test counselling admission जो होगा उसका नाइनटीन दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को होगा। Last date of the deposition of the fee है twenty eight December two thousand twenty two को होगी। क्लियर फ्रेंड्स, इस तरह से ये सारा आपका ब्यौरा है, देख सकते हैं। तो इसमें दे रखा है कि list of the documents original requirement of in times admission. जब आपका एडमिशन होगा और आप इंटरव्यू देने जाएंगे तो सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। जिस तरह से आपके पास दे रखा है कि इसमें इसमें qualifying examinations of the previous examination such of the high school, intermediate, graduation, post graduation etcetera, ये सारे आपके पास होने चाहिए। मैट्रिकुलेशंस, इसमें आपकी इक्विवेलेंस ऑफ द सर्टिफिकेशन, उस सर्टिफिकेट हो जो कि इसको एक्सक्रीटेंस of date of the birth यानी कि डेट ऑफ बर्थ को क्या है क्लियर कर सके। इसके नेक्स्ट थर्ड पॉइंट पे आपको शो किया है गेट नेट जी जीपैट सर्टिफिकेट हो आप उसको लेके जाएं। कास्ट सर्टिफिकेट, आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है approved of authority admissions short of the S C S T O B C और ओ बी सी मोनेट जो मॉनेटरी है कैटेगरी एक्सेट्रा। मेडिकल सर्टिफिकेट आपको लेके जाना पड़ेगा, करेक्टर सर्टिफिकेट है, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट है, टीसी, इस तरह से ये सारा मैटर है। इसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट थर्टी डे के अंदर अगर नहीं है तो आप लास्ट में आपको एक फार्म भरवाते हैं, वहाँ फार्म भर के आप उसमें तीन या चार महीने के बाद आपको जमा कर सकते हो। इसके बाद आपका ये दे रखा है कि किस तरह से आप लोग यहाँ पर ये सारे डॉक्यूमेंट को क्लियर करेंगे। और इसके बाद आता है काउंसलिंग प्रोसीजर है, काउंसलिंग डेट आएगी, आपको काउंसलिंग दे देगा कि उन्नीस दिसंबर से आपकी काउंसलिंग होगी। क्लियर फ्रेंड्स, और उसको सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसी में इंटरव्यू होगा। और इसके कंडक्शन और जो आपका कंडक्शन ऑफ द टेस्ट भी कंडक्ट द प्रेजेंट. अब जो आपका क्या है उसके बाद क्या है आपका टेस्ट जो होगा वो सेकंड राउंड का टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू बोर्ड आपको टाइम देगा, उसको आपको इंटरव्यू को कंडक्ट कराया जाएगा। Clear friends, final merit order of the after test भी, और जैसे टेस्ट भी आपका फाइनल हो जाता है उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट लगाई जाएगी और उसके बाद आपका एडमिशन क्लियर होगा। जिस जिन बच्चों का मेरिट लिस्ट नंबर आएगा और वो अपना एडमिशन ले सकते हैं। क्लियर, जो आपके पोर्टल पर सारी इन्फॉर्म कर दी जाएंगी। क्लियर, तो ये सारी आज की जो बातें थी, तो इस तरह से यहाँ सारा दे रखा है, आप लोग इसमें वॉच कर सकते हैं स्टॉप करके।
या आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं साइट से जा कर के, ये सारा इसमें दे रखा है। तो आपको क्या क्या रहेगा, ये कैटेग जो इसकी जो टोटल है, किस तरह से मेरिट बनेगी, इसमें सारा एक क्या है बताया है, ब्रीफ दिया है, क्लियर। तो इसे M A, M S C वगैरह इसमें सारा आपके पास होना चाहिए। फिर इसके बाद क्या है, faculty of the environment sustainable development जो आपका जो है, इसके बाद बनेगा आपका जो calculation of the academic record, जो अकेडमिक रिकॉर्ड होगा आपका क्वालिफाइंग मार्क्स होने चाहिए पहले तो, यानी फिफ्टी फाइव परसेंट है, ये सभी यूनिवर्सिटियाँ ये सारी मांगती हैं, ये सारा दे रखा है। फिर इसके बाद where the post graduation के आपको जो मार्क्स ले आएंगे तो इस मानो किसके पैंसठ परसेंट है, इंटू सिक्स का गुणा करेंगे, उसके बाद जो मार्क्स बनेंगे वो निकल के आ जाएंगे। इसके बाद फिर उसके बाद ग्रेजुएशन का है, अंडर ग्रेजुएशन का है, इसके बाद इंटर का है, हाई स्कूल का है, ये सारी बनाई जाएगी। फिर इसके बाद कैंडिडेट को अप्लाई करना पड़ेगा, जो नेट या नेट जे आर एफ है वो सबको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। और मेन चीज़ है इसमें अगर एडिशन लेना है तो आपको इंटरव्यू पर अच्छी प्रिपेयर कर लें, इंटरव्यू और सिनॉप्सिस या जो प्रपोजल है अपना तैयार करें अच्छी तरह से, क्लियर फ्रेंड्स। अब इसके बाद आपका ये दे रखा है कि list of the allied discipline of the जो corresponding of the main discipline, यहाँ सब्जेक्ट दे रखे हैं, डिसिप्लिन ऑफ द नेम है, जिस तरह से एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स जो कोड नंबर दे रखा है सेवन सेवन हंड्रेड फोर्टी, इसमें रेट एग्जेम्प्टेड सीट है ओनली सेवन है, एग्रोनॉमी की कोई सीट नहीं है, वाटर मैनेजमेंट की कोई सीट नहीं है, एग्री-, एग्रीकल्चर स्टैटिस्टिक्स की कोई नॉन सीट है, और इसके बाद डेयरिंग एंड टेक्नोलॉजी की they are no seat, और ये वेटनरी माइक्रोबायोलॉजी आपको जीरो जीरो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर कोई सीट को शो नहीं कर रहा है, यहाँ सीट नहीं है, फिल है पहले से ही, क्लियर फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप लोग यहाँ देख सकते हैं। फिर इसके बाद आपका आता है फैकल्टी ऑफ the veterinary में, इसमें वेटनरी में आपकी सीट है कि इसमें एनिमल्स the wet breeding में दे रखा है। इस तरह से आपको इधर देखेंगे तो यहाँ पर प्लांट पैथोलॉजी में एक कोई सीट नहीं है। सोशल साइंस एग्रीकल्चर यानी कि social science and agriculture chemistry में आपको दो सीट हैं। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में आपकी क्या है, कोई सीट नहीं है। वेटनरी ऑफ द इसमें क्या है, दो सीट हैं। वेटनरी ऑफ द मेडिसिन में एक वन सीट है। इसके बाद आपका यहाँ देखा है ये, इसके बाद आता है फैकल्टी ऑफ आर्ट, आर्ट में आपकी सीट देखेंगे तो इंग्लिश में आपकी ट्वेंटी थ्री सीट है, फ्रेंच में आपकी सिक्स सीट है, हिस्ट्री में ओनली वन टू है, टूरिज्म में आपकी एक सीट है, टूरिज्म एंड मैनेजमेंट में। इसके बाद आता है नेपाली में वन सीट है, तमिल में वन सीट है, इस तरह से उर्दू में वन सीट है। इसके बाद देखेंगे इधर आपके लिंग्विस्टिक में जो है जीरो है, संस्कृत में आपको थर्टीन सीट हैं। इसके बाद देखते हैं I P R में आपकी थ्री सीट है, फिलोसफी में आपकी एट सीट है। इस तरह से आपका सीट का क्या है डिवाइडेशन किया गया है, क्लियर। पहला इसके बाद देखा है प्लास्टिक आर्ट है, यहाँ पर क्या सीट है, पेंटिंग ऑफ फोर सीट है। ये इस तरह से क्या है डिवाइडेशन किया गया है मेरे फ्रेंडों, मेरे भाई बहनों।
क्लियर फ्रेंड्स, तो आप इस तरह से आपको क्या है थोड़ा सा आ, देखना पड़ेगा। कुछ सीटें बहुत कम हैं क्योंकि इससे पहले जो विज्ञप्ति जारी हुई थी उसमें सारी सीटें फिल हो चुकी हैं। अगर कोई मेरे बहन भाई इसमें वेरी कर रहे हैं तो आप ज़रूर अप्लाई करें, तो वो सबसे अच्छी सीट्स दे रखी हैं। इसमें फैकल्टी ऑफ द संस्कृत विद्या धर्म समाज जो रखा है, इसमें है आपका जो शुक्ला शुक्ला जो यजुर्वेदा है उसमें अब थ्री सीट हैं, इस तरह से वन सीट है, ऋग्वेद में आपकी वन है, इस तरह से ये तरह की हैं। फिजिक्स में यानी कि आपका जो faculty of science, faculty of science में आप देखते हैं तो फिजिक्स में आपकी फिफ्टी फिफ्टीन है, केमिस्ट्री में आपकी एट्टी फाइव है, जो बम्पर वैकेंसी है इसमें, जूलॉजी में आपकी नाइनटीन है, और जियोलॉजी और जियोलॉजी में आपकी ट्वेंटी सेवन है, बॉटनी में आपकी इलेवन है। इधर आप देखेंगे बायोकेमिस्ट्री में ओनली आपकी सीट हैं सेवन सीट हैं, और इधर देखते हैं जियो फिजिक्स में आपकी इलेवन ट्वेल्व सीट है, और इसके बाद बायो इन्फॉर्मेटिक में वन सीट है। इधर देखेंगे साइकोलॉजी में ओनली नाइन सीट है, ज्योग्राफी बिल्कुल नील है, इसमें ज्योग्राफी कोई सीट नहीं है। क्लियर फ्रेंड्स, एनवायरनमेंट में आपकी देखेंगे एनवायरमेंटल साइंस में आपकी थ्री सीट है, और molecular and the human genetics में आपकी थ्री सीट है। इसके बाद कंप्यूटर साइंस में आपकी नाइन सीट है, स्टैटिक्स में आपकी सेवन सीट है, और इसके बाद आपका यहाँ आता है human and climate genetic of centre of में आपकी सीट थ्री सीट है। क्लियर। इस पर इंस्टीट्यूट ऑफ द मेडिकल में आपकी सीटें हैं, आप लोग इसमें देख लेना। क्लियर फ्रेंड्स, जिससे संबंधित हों आप, तो इस बार सीटें काफ़ी कम हैं और देख सकते हैं ये आपका ये नोटिफिकेशन था। मैं आज की इसकी लिंक आप ये आपके इसकी लिंक मैं आपका वेबसाइट पर डाल दूंगा। क्लियर, जिससे आपको आप लोग इसका स्टडी कर सकते हैं, या आप साइट पर जा कर के W W B H U online dot in पर जाएं और वहाँ पर क्या है इसको विज्ञप्ति को डाउनलोड कर लेंगे बुलेटिन में जा कर के। क्लियर फ्रेंड्स, तो ये आज का एक बेस्ट इन्फॉर्मेशन थी, और इसमें केवल यही दुख की बात है कि इसमें रेट एग्जेम्प्टेड हैं, और इसमें एग्जेम्प्टेड नेट जे आर एफ या आपके जो गेट वाले हैं वो बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर, और फ़ी ठीक ठाक है, ज़्यादा नहीं कह सकते। क्लियर, तो इस तरह से ये सारा मैटर था। तो आप अगर वेरी कर रहे हैं तो ज़रूर आप इसमें अप्लाई करें और आपको इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा, तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और आपके लिए मेरी तरफ से best of luck. Thank you, bye bye and take care.